Hey guys, so आज का हमारा topic क्या है वीडियो का government versus private job after diploma जो discussion करूँगा completely क्या होगा आपका diploma के बात अगर आप करते हैं job government और private job में क्या difference है हम थोड़े से in-depth analysis करेंगे ताकि आप decision ले पाओ आपके लिए कुण सा job सही है, right ताकि आप exactly आपको पता लगे difference क्या है तो हम दोनों को discuss करेंगे, right प्लस मैं आपको बता हूँ कितना पैसे लगबग कमा सकते हो, right पूरी lifetime में, कितना salary जा सकता है, average में आपको मैं share कर सकता हूँ आपके साथ, right topic सुरू करने से पर एक छोटा सा instruction है मैंने अपना एक mini course launch किया है किस पर internet business blueprint पर अगर आपको internet business करना है, जिसमें low investment से high return आता है कैसे लोग पैसे कमा रहे हैं, मैं कितना कमा रहा हूँ तो मेरा पूरूब भी आपको कुछ नकुछ में आपको दे दोंगा इस course में, एक mini course है और इसका price किया 9 rupees में अगर आपको internet पर business करना है, तो आप इस course को जुरूर buy करिए, link आप मिल दाएगा, first time में और description मिल दाएगा 9 rupees क्यों, because इससे कम रखनी सकता, मैं 4 में 4 ता एक रूपर रखने के लिए लेकिन रखनी सकता, मेरा जो gateway है, जो मेरा payment accept करती है मतलब मेरे लिए collect करती है, वो allow नहीं करती है, right, so मिलेंगे ज़रूर हमारे उस course में, लेकिन इस वीडियो का हम क्या करते हैं, continue करते हैं, चले चलते हैं, इस पर हम बात करेंगे अब, तो चले चलते हैं भाई साब, कुछ मोटे मोटे बात करते हैं पहले, government job का, right, और private job का, पहला भाई साब क्या है, बात करेंगे, job कैसे लगता है, उसके लिए entrance देना होगा, right, you have to give entrance, और उसमें कितने साल लगेगा, एक साल में तो लगबा किसी का निकलता नहीं है, बहुत rare है, दो से लेके, साथ साल तक लोग preparation करते हैं, जो मैं अब तक 10-12 साल से देख रहा हू मतलब लोग 18-19 साल में शुरू करते हैं आपता डिपलोमा, job लेने के लिए, और फिर क्या करते हैं बाई साब, चलता रहता है, कारवाई चल रहा है, उनका चलता रहा है, चल रहा है, और जो सासल करते हैं, कहींने कहीं निकल जाता है, उनका लगबाग निकलता है, जो पढ आपका एक्जाम होगा एक्टिट्यूड जैसा राइट अच्छे कॉल से पट रहे हैं तो आपको बता देंगे आपको सेकेंडियर में बता देंगे वह फुली इंटर्वू से हो जाएगा टाइम कितना लगता है जॉब लगने के लिए जीरो कोई लगता नहीं है राइट स्टेटर मेजर लिए हैं एक स्टेट है और एक सेंट्र ए अगर मालो वसमें जईब आपको बताता हूं जाकर में सेंट्रल स्किल सेंट्रल मिलता है लेकिन मेरे पदोसी जो हमारे स्टैटे क्याई रहता हूं और एगसा Saun लेता हूं जैसे टीचर है अगर मालों स्टार्टिंग सैली 35-40 हो रहा है आपका जार्खन में 30-35 के आसपास हो रहा है डिपेंड करता है कौन से क्लास को पढ़ाते हैं हो स्कुल की बात कर रहा हूं तो आपका वेस्पेंगल में कितना होता है 15000 के आसपास होता है तो डबल का लगबग डिफेंड्स आया है ता है इसलिए बतारों आपको अच्छा अब देखो इस स्टेट गवर्मेंट का जॉप करेंगे यह सिप डिप्लोमा पर इसकी बात कर रहा हूं मैं यहां पर बीटेक इंक्लूट नहीं करूंगा विकास बीटेक का स्केल कुछ और होता है तो से सेइ अर्र फर लार भी जेए में और यह स्यांले Mick कितना मिलते है इसमें कितना मिलता मिलता है इप not at करता है कि आप कैसे company में जौब कर रही हो एक वी मतलब क्या होता है vendor company क्या होता मैं समझाओंगा आपको और क्या होते है आपका product based company और दोन में different scale it will make you understand right बहुत important है जैसे मालो क्या है मालो मैं कोई समान बना रहा हूं मालो में ट्रक्टर बना रहा हूं example अब ट्रक्टर क्या करूंगा मैं मेरे पास designer मेरे पास अक्पूज है और मैं करूंगा हर पार्ट को अलगलग company से बाई करूंगा क्यों बाई करूंगा किसी वार से बना के सस्ता बढ़ेगा इसलिए लोग बनबाते हैं कोई अगर बना के देरा सस्ते में तो उसमें जो काम करने वाले करमचरी होंगे उनके salary भी क्या होगा स्टेट जैसा salary होगा कम salary होगा as compared to product मतलब जो कोई company में काम कर रहा है तो उसका salary ज्यादा होगा अब देखो यह product बले company और भेंडले company दोनों जाते हैं campus में अगर आप diploma कर रहे हैं बीटेक कर रहे हैं MBA कर रहे हैं कुछ भी कर रहे हैं अगर आपका placement campus से हो रहा है तो इसमें सबसे बड़ा two advantages है यह क्या है salary जदा मिलता है दूसरा क्या है आपको थोड़ा आसानी से job मिलता है भटक ना नहीं पड़ता है सबसे मुश्किल काम होता है बाहर भटक के job लेना salary तो कम मिलेगा ही मिलेगा chance बहुत जदा है बहुत rare chance है अच्छा salary मिलने का किसी को मिल जाता है बाई लग chance राइट तो कितना salary होता है वेंडर में भाई साब सच्चा यह ही है आठ से बारह हजार के आसपास होता है इसमें कितना होता है 15 से लेके 25 लेकिन बहुत कम colleges हैं इंडिया में I don't think so more than 5% होंगे तो उसमें क्या होता है 5% भी नहीं होंगे 5% से भी कम होगे मेरे साथ से इतने बड़े colleges जो अच्छे colleges हैं हर स्टेट में दो चारी होते हैं ऐसे राइट कुछ बड़े स्टेट में 5-7-10 हो सकते हैं तो उसमें salary 25 तक ज करेंगे let's talk about growth भाई growth जो है आपका government job में वो क्या है fixed है और मुझे दिक्कत इससे है यह थोड़ा dynamic होना चाहिए मेरे इसाब से फिर लोग काम करेंगे फिर जो government organization है और अच्छे से काम करेंगे but private में fixed नहीं है भाईया dynamic variable है जैसे काम करोगे जैसे perform करोगे वैसा आपको पैसा मिलेगा as you will perform you will get salary according to that right अब तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको clue देता हूं मान लो आपके college अच्छा नहीं तो क्या करोगे ने यह कोई दिक्कत नहीं भाईया कोई दिक्कत नहीं आप गया करिए चोटे कमें शुरू करिए after five years पांसल experience लेने के बाद ये बड़ा company वाला और चोटे करने पर लगवक सेम स्टेज पर आयते हैं अगर आपने experience सही लिया अब experience सही लिया का मतलब कह मैं समझाता हूं यहाँ पर बहुत सरे लोग गरवड़ी करते हैं क्या करते हैं सोच में थोड़ा दिक्कत है और इस सोच को सही करने के लिए क्या करना पढ़ेगा बहुत सरे किताबे पढ़ने पढ़ेंगे आपको फिर आप समझ जाएंगे बड़े आदमी कह सोचते हैं बड़े आदमी मतल जगा हमें काम किया देखा है हम क्यों काम करें मर्द एतना सेलरी है पेंसिवल काम करें उसका सेलरी लाक रुपिया है ऐसे हो गए आपस पढ़ा हो भी बोलते है तो जब आपके पास सेलरी कम है तब क्या करो तब सोचो कि आप सेलरी जो ले रहा है वह ऐसा क्या कर रहा है अगर आप वही काम सीख लो वही skill grab कर लो तो आपको भी very soon वही salary मिलेगा अगर आप वही काम करें वही आप क्या करें skill आप सीख लें तो आपको वही salary मिलेगा कुछ time बात मैं भी एक साल बात लेकिन आप सरी ले सकते हो कानिस अन्मारे कुछ मतलब क्या है अगर आपको 12,000 मिल रहा है आठ जर मिल रहा है किसी को 25 जर मिल रहा है वही डिप्लोमा आपके पास दिगरी है वह से इंडिर उसके पास है तो क्या डिफरेंस है आप में उसमें स्कील का डिफरेंस है उसकील गेंगे लोग आपको ही अगर दसजर सेलरी मिले आपको काम नहीं करने तो भीया वहीं पर जाओगे आगे नहीं बढ़ोगे अगर आगे बढ़ना है तो आपको अपने अंदर सुधाल लगना पड़ेगा सिम्पल सी बात है अगर यह कर लेंगे आप तो आपका सेलरी भी एक देख दिन अच्छा हो जाएगा क्यों बता रहाँ देखो कमपणी में मैं आलो मेरे कमपनी है मैं एक बंदे को रखा मालो दसजर में और मैं देख रहा हूं कोई बंदा काम कर रहा है बीसजर का मेरे को डर लिए अच्छा टालेंट आयROD आएगा अच्छा काम करें अच्छा काम करें हैंלי कंपणी अच्छा ग्रोध होगा च्छे होंगे प्रोड़कर अच्छे बनेगे तो कं प्रोड़ोध होगा आसपस आप इंकम कर सकते हैं प्राइबेट में भाई सब क्या है खाली अगर नोकरी करोगे आप एवरेज में देखेंगे तो लगबग आप लगा लो यहाँ पर भी सेम है एक से दो करोड कमा सकते हो लेकिन प्राइबेट वाला बंदा क्या होता है थोड़ा सा डाइनमीक होत सकते हैं मालो जिसका सेलरी जो रहे गया वाई सब्सक्राइब तो एक करोड कैसे पहुचेगा लगबग मुच जाएगा थोड़ा सा घीचतान के लेकिन अगर मालो चालिस साल क्योंकि यह जो जौब करेगा डिप्लों के बाद चालिस साल जौब करेगा 40 येर्स जौब खर नोगे करेगा ये जितना बी चीज़े बता रहा हूं एवरेज है आपके आसपास हो सकता एक्सेशनल केस मिले मेरे पास भी एक्सेशनल इसमें खास करें प्राइवेट में मेरे पास मेरे मेरे खुद का फ्रेंड़ फ्रेंड है उसको 17 सेलरी मिलता है डिप्लोमा के बाद लेकिन कहां काम करता है प्रोड़क्ट बेस कंपनी में काम करता है कि इतने साल हो क्या साथ साल 17 सेलरी जो गवर्मेंट में साय उसको 10-12 साल लग जाया पहुंचने के लिए राइट अच्छा इतो प्रॉल इंकम बता दिया लेकिन मे इस तो भाई साफ है कि आप बहुत डाइनमिक हैं यू और वेरी डाइनमिक विकॉस प्राइबिट में डाइनमिक होना बहुत जरूर ही है मतलब घोड़े की तरह काम करना पड़ता है कि प्रॉफिट से ये सबको तो क्या करिए आप अगर आपके आप ऐसे ब्रांग से बिल मुझेा कर सकते हों इलेकर गांटियों किया कर सकते हैं आप किसी पांख़े वाला कूलर वाला कम्पनी का यúa फिर कुछा और से प्लेंस या फूरक मिलाग कर सकते हैं अपको सामे मेक्जा फिर से हम यहाइप दो लगेगा कहीं कम कहीं ज्यादा है सबसे ज़से आगर पहुलेंगे पैसाक इसमें है नाम किसमें है जो यहार कुछ के बिजनेस में बच्शं टके हैं आपके पास अगर आपको लगता है कि आप बिजनेस कर सकते हो तो आप्टर फाइव येर्स आप पांस साल तक मेहनत करो सीखो चीजों को जितना सीख सकते हो बोटर लो फिर अपने छोटा सा बिजनेस जॉब करते हैं करो टेस्टिंग के लिए वो कामियाब हो गया देखो पैसा अच्छा कमार हमिए बंदे को रख लोई सस्ते में विकास जॉब देना जब सब को जब लेकल सारे तयार रहे हैu पिजनेस करना मेरे को रगता है जोब भाई विजुन साथा हॹोई गैंसा लें सारे सा आ है साका मीजें है तुम आनलायसिस करता है यह मैंने देखा है लिक्षितेitos आहले क तो सिदा काम जटाएज एटीचरे करेंगे को क्या रहे हैं तो आपको मैं आइडे यह थिया कैसे आप पैसे सकते हैं नाम भी कमा सकते हैं और लोगों को सर्विस दे सकते हो अच्छे सर्विस इस पर सकते हैं कुछ आप अपना smart idea भी लगा सकते हो लेकिन अभी आप college में होंगे I hope so मुझे पता नहीं क्या कर रहे हैं आप आप बहुत से parents भी वीडियो देखते हैं तो यह चीज़े आप implement कर सकते हैं मैं सबसे बड़ा problem मुझे क्या लगता है यह problem fixed salary fixed growth वाला problem इसमें किसी भी गलती नहीं चाहिए स्टेट या फिर आपका सेंट्रल करेंगे वहां पर फिर से बहुत प्रॉब्लम में भी आ सकता है आने का chances बहुत जाता है तो कहानी आप लोगों समझ में आगया क्या है अच्छ अब guys बात करेंगे very important जो अकसर लोगों को बात नहीं करते है perks का और stability का देखो definitely government में stability है लेकिन private में कहीं कम stability नहीं है अगर इस्टेटी के problem आता हो short time आता है full time नहीं आता है लेकिन government में लगबक 100% stability है इसमें लगबक 100% नहीं है सच्छा ही यह है right because वो private है लेकिन अगर कह आगे दूसरे चले जाओगे government जो काम करते हैं वो दूसरे दूसरे में जाने लायक या फिर जाने के लिए तैयार ही नहीं आता है private में लेकिन यह बले कहीं एक से मालो problem है दूसरे में चले आएंगे बहुत सरे company है यार आपके अंदर skill है job मिल जाएगा अभी मालो situation problem है सब्सक्राइब करता है किसमें काम कर रहे हैं सबसे अच्छा मिलता है मैंने देखा आप तक PSU में और आपका railway वालों को मिलता है लेकिन सबसे बोड़ी करता है कौन सेक्टर में काम कर रहे हैं क्या है लेकिन प्राइवेट में vendor company में इतने अच्छा अच्छा नहीं है लेकिन बड़े companies में हो सकता है government सब्सक्राइब को मिल जाए ऐसा ही हो सकता है बड़े जो companies है जिनका product है इनके पैसा है राइट मतलब पैसे कमा रहें उनके पास पैसा इसका मतलब कहां नहीं समझ माया तो यह था आपका पूरा analysis I hope so you got my point जो मैं आपको समझाना था मैंने समझा दिया है और अगर आप मालो internet के rated business करना चाहते हो तो आप मेरे internet business blueprint आप क्या कर सकते हैं आप प्राइब कर सकते हैं उसका link कहाना लोग मैं description में it's only 9 rupees go for it if you want to start your online business basic से basic पूरा कैसे लोग काम कर रहे हैं कैसे लोग पैसे कमारे हैं सब कुछ बता रखा मैंने ताकि आपको पता लगे और एक business के बारे में और यह आप जौब करते भी कर सकते हैं पढ़ाई करते हैं at least आ कोई queries आपका है नीचे comment पूछ सकते हैं मेरे को instagram follow कर सकते हैं for life son link का मिल जाएगा description और first comment में thank you very much guys bye bye see you soon god bless you all